Hello dear friend, welcome to the official YouTube channel of the Home Academy. Start करेंगे आज हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक। टॉपिक का नाम है Profit And Loss। आपके सिलेबस में मेंशन किया गया है और इससे क्वेश्चन भी जो है अक्सर पूछे जाते हैं एग्जामिनेशन में। टॉपिक काफ़ी ईजी है। देखिए, बेसिक लेवल से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Profit And Loss। Profit And Loss में इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पर कोई भी ऐसा इंपॉर्टेंट जो है फार्मूला नहीं है जिसके बेसिस पे जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट जो है वो टर्म्स है जिन टर्म्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। टर्म्स जैसे कि हमें पता होना चाहिए कि कॉस्ट प्राइस क्या है, हमें पता होना चाहिए कि सेलिंग प्राइस जो है वो क्या है, हमें पता होना चाहिए मार्केट प्राइस क्या है, लिस्ट प्राइस क्या है, प्रॉफिट परसेंटेज क्या होता है, लॉस परसेंटेज जो है, ये ऐसी क्वेश्चन जो है वो निकालने के लिए जो है पूछे जाते हैं। फिलहाल हम जो है उन टर्म्स को तो पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले जो है आपको कुछ मैथमेटिक्स की जो है बेसिक चीज़ें ज़रूर पता होनी चाहिए। जैसे कि इस टॉपिक में हमें परसेंटेज का कंसेप्ट जो है वो यूज़ होगा, आपको परसेंटेज पता होना चाहिए, इस टॉपिक पे थोड़ा सा होल्ड होना चाहिए। फिर आपको फ्रैक्शंस को कन्वर्ट करना आना चाहिए, ठीक है। आपको रेशो एंड प्रोपोर्शन का कंसेप्ट जो है पता होना चाहिए, आपको इम्पोर्टेंट टेबल्स का पता होना चाहिए, ठीक है। तो मल्टीप्लिकेशन टेबल्स जो है वो भी आपको पता होना चाहिए। ये सारी चीज़ें जो है आपको मालूम होनी चाहिए। फिलहाल मैंने यहाँ पर जो है आपके सामने जो है एक इम्पॉर्टेंट जो है ये टेबल रखा हुआ है जो कि परसेंटेज को फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर रहा है। ये परसेंटेज है, ये फ्रैक्शन है। आपके जो है क्वेश्चन में पूछा गया होगा कहीं फाइव परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है तो आपको पता होना चाहिए इसका मतलब होगा वन अपॉइंट ट्वेंटी। अगर आपको बोला गया है वहाँ पर टेन परसेंट का आपको पता होना चाहिए वन अपॉइंट टेन होता है, फिफ्टी परसेंट का मतलब वन अपॉइंट टू होता है। तो ये चीज़ें हम परसेंटेज में तो पढ़ेंगे अलग से सेपरेट में, और पुरानी वीडियोस भी पढ़ी हुई है उसमें भी जो है वहाँ से भी जो है पढ़ सकते हैं। फिलहाल जो है मैंने एक आपको आइडिया दे दिया टॉपिक का। हम टॉपिक को स्टार्ट करेंगे, इसके बेसिक से जो है क्वेश्चन भी जो है वो स्टार्ट करने वाले हैं। चलिए, पहला आपके पास जो कंसेप्ट होगा, पहली टर्म जो आपके पास इंपॉर्टेंट है वो है कॉस्ट प्राइस। आपको मालूम होना चाहिए कि कॉस्ट प्राइस जो है वो क्या होता है, आपको पता होना चाहिए कि सेलिंग प्राइस क्या होता है। तो कॉस्ट प्राइस जो है किसी भी आर्टिकल की वो प्राइस होती है जो कि एक पर्सन जो है वो पे करता है उस, उस आर्टिकल को खरीदने के लिए, लेकिन उस आर्टिकल को खरीदने के बाद उस पर्सन ने उस आर्टिकल को सेल भी करना है। तो उसकी जो विश है उस आर्टिकल को खरीदने की वो ये है कि वो उसको सेल it again, कि उसको आगे जो है वो और सेल करेगा। अब समझ जाइए कि कॉस्ट प्राइस जो है किसी भी आर्टिकल की वो प्राइस होती है जो कि पेड करता है कोई भी person who wishes to sell it again, जिसे उसे दोबारा जो है वो सेल करना है, इस गर्ज से ही वो पर्सन जो है वो खरीदता है। जैसे कि हमारे पास रिटेलर्स होते हैं, वो रिटेलर्स जो है वो शॉप के लिए सामान लाते हैं होलसेल वालों से। अब इनका जो मेन एम होता है वो ये होता है कि हम इनसे तो सामान खरीद रहे हैं, लेकिन बाद में जो है हमें ये कस्टमर्स को जो है वो बेचना है। क्या है वो? बेचना। तो कॉस्ट प्राइस वो ये वाला प्राइस है, सीपी हम इसे शॉर्ट में डिनोट करेंगे, कॉस्ट प्राइस का मतलब सीपी। तो रिटेलर जो है वो शॉप से जो है वो होलसेलर से जो है वो सामान खरीद रहा है, तो ये इसका जो है वो कॉस्ट प्राइस होगा। हमारे पास अगली टर्म जो आती है वो सेलिंग प्राइस के बारे में आपको पता होना चाहिए। सेलिंग प्राइस क्या है, मैंने ऐसे तो आपको समझा दिया कि सेलिंग प्राइस क्या है, कि वो प्राइस है at which the article is finally sold, जिस प्राइस पे जो है आर्टिकल फाइनली जो हम बेचते हैं। सेलिंग प्राइस को हम एसपी से डिनोट करेंगे। तो इसकी डेफिनेशन पढ़ना चाहो तो ये है कि वो price at which the article is finally sold, जिस प्राइस पे आर्टिकल को फाइनली जो है हम बेचते हैं। अब अगला हमारे पास जो टर्म है वो है कि मार्केट प्राइस क्या होता है, लिस्ट प्राइस क्या होता है, प्रिंट क्या होता है। ये टर्म्स भी जो है अक्सर आपके क्वेश्चंस में जो है यूज़ की जाती है। तो देखिए मार्केट प्राइस, लिस्ट प्राइस या प्रिंट रेट होता है, ऑलमोस्ट सारी चीज़ें सेम ही होती है। वो प्राइस होता है at which the article is listed, जिस प्राइस पे आर्टिकल को हम लिस्ट करते हैं या हम उसको मार्क करते हैं कि इस इस प्राइस पे ये बेचा जाए। तो मार्केट प्राइस जो होती है is the price at which the article is listed और मार्क्ड टू बी सोल्ड, जिस प्राइस पे आर्टिकल जो है वो बेचा जाता है। अब यहाँ पर लिस्टेड का प्राइस समझ रहे होंगे कि लिस्टेड सॉरी लिस्टेड का जो है मीनिंग समझ रहे होंगे कि क्या होता है। आज आप जानते हैं कि आजकल जो है वो ई कॉमर्स का जो है वो टाइम है और आप में से भी जो है बहुत से स्टूडेंट्स जो है वो ई कॉमर्स की वेबसाइट का यूज़ भी करते होंगे और कुछ ऐसे जो है स्टूडेंट्स होंगे वो इस पर आर्टिकल भी सेल करते होंगे। अब हम जब भी अपना प्रोडक्ट जो है ई कॉमर्स की वेबसाइट पे अपलोड करते हैं उसको जो है लिस्टिंग कहते हैं कि हमने अमेज़ोन पे लिस्टिंग्स की, हमें जो हमने फ्लिपकार्ट पे लिस्टिंग की। और एक आप जानते हैं कि ये भी जो एक बहुत बड़ा फील्ड है जिसे आप बहुत अच्छी जो है अर्निंग भी कर सकते हैं लिस्टिंग कर कर। तो मार्केट प्राइस, लिस्ट प्राइस और प्रिंट रेट होपफुली आप समझ गए होंगे। अब हम आते हैं कि Profit And Loss के टॉपिक में दो ही इंपॉर्टेंट फार्मूले हैं जो कि आपको याद रखने। मैं इन्हें फार्मूले नहीं कहूँगा बल्कि एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग्स है। मैंने आपको ये कहा कि सीपी क्या होता है जिसे हम कॉस्ट प्राइस कहते हैं। मैंने आपको ये तक बता दिया कि एसपी क्या होता है जिसे हम सेलिंग प्राइस कहते हैं। अब देखिए कॉस्ट प्राइस क्या है जिस पे हम आर्टिकल को खरीद रहे हैं, इस गज से हम उसको दोबारा जो है सेल करेंगे और उससे हम प्रॉफिट लेंगे। तो मतलब जिस प्राइस पे हम बेच रहे हैं उसे हम सेलिंग प्राइस कह रहे हैं। तो प्रॉफिट क्या होगा, इन दोनों का डिफरेंस, जो सेलिंग प्राइस है और जो कॉस्ट प्राइस है, इन दोनों का जो डिफरेंस होता है इसे हम प्रॉफिट कहते हैं। क्या कहते हैं हम इसे? Profit. Selling price minus cost price, इसे हम प्रॉफिट कहते हैं।
अब आप ये सोचिए, यहाँ पर सेलिंग प्राइस बड़ा होगा या कॉस्ट प्राइस बड़ा होगा? तो ये जो है बिल्कुल आप समझ सकते होंगे कि सेलिंग प्राइस जो है वो बड़ा होगा कॉस्ट प्राइस से। तो प्रॉफिट कब होगा? जब सेलिंग प्राइस जो होगा, जो बेचने वाला प्राइस होगा, वो आपके कॉस्ट प्राइस से जो है बड़ा होगा। कि आपने कॉस्ट प्राइस पे कोई आर्टिकल खरीदा, अब हम हम उसमें से कुछ प्रॉफिट निकाल के उस आर्टिकल को फर्दर आगे बेच रहे हैं, तो यही प्रॉफिट कहलाएगा। अब लॉस कब होता है? जब कॉस्ट प्राइस जो आपने आर्टिकल खरीदा, आप कम दामों पे उसे बेच रहे हैं, तो आप नुकसान में रहेंगे, तो उसे हम लॉस कहते हैं। तो लॉस के लिए जो है वो कॉस्ट प्राइस जो है वो बड़ा होगा देन सेलिंग प्राइस। बस इसी के आसपास जो है आपके क्वेश्चंस जो है वो पूछे जाएंगे। अब देखिए, ये तो बेसिक कंसेप्ट मैंने आपको इंट्रोडक्शन तो बता दिया, हम बहुत से क्वेश्चन करने वाले हैं, हर टाइप का क्वेश्चन, और उम्मीद कीजिए कि कोई भी क्वेश्चन जो है जिस कंसेप्ट में हम क्वेश्चन करेंगे उनसे बाहर नहीं होगा। बेसिकली आपके एग्जामिनेशन में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे पूछ लिया आपको कि सेलिंग प्राइस को जो है वो find the SP, selling price निकालिए। आपके पास कॉस्ट प्राइस दिया गया होगा, आपके पास प्रॉफिट लॉस कुछ ना कुछ दिया गया होगा और आपको कहा जाएगा कि आप सेलिंग प्राइस निकालिए। आपको ये भी कहा जा सकता है कॉस्ट प्राइस निकालिए। आपको ये तक कहा जा सकता है कि प्रॉफिट निकालिए और प्रॉफिट परसेंटेज निकालिए। कभी-कभी प्रॉफिट पूछा जाता है और प्रॉफिट परसेंटेज भी पूछा जाता है, जो कि पहले भी JKSSB के एग्जामिनेशन में पूछी गई है प्रॉफिट परसेंटेज। फिर आपको लॉस और लॉस परसेंटेज भी जो है वो पूछा जा सकता है। फिर आपको बेस्ड ऑन डिसऑनेस्ट डीलर, आप जानते हैं कि कुछ जो है ऐसे भी जो है शॉपकीपर्स होते हैं। एक एग्जांपल ले रहा हूँ जो कि कुछ आप कोई आर्टिकल खरीद रहे हो तो उसमें जो है वो बेईमानी करते हैं, वेट में, तोलने में जो है कुछ गड़बड़ी कर सकते हैं। जैसे आपने वन के जी राइस मांगा उनसे, वो नाइन फिफ्टी ग्राम्स आपको दे रहे हैं, तो उन्होंने फिफ्टी ग्राम्स का जो है फ़ायदा ले लिया। तो उन पे भी बेसिस पे भी जो क्वेश्चन बनते हैं आपके। फिर जो है गुड्स जो होती है जो सक्सेसिव हैंड्स से जो है वो गुजरती है, उन पे भी जो है वो क्वेश्चंस बनते हैं आपके। उसके अलावा अगर हम बात करेंगे, क्वेश्चन आपके बन सकते हैं रिडक्शन इन प्राइस पे, ठीक है, ये भी बन जाते हैं। फिर ट्रेड्समैन जो डिस्काउंट देते हैं कैश पेमेंट पे, उन पे भी, और ये जो है आजकल के टाइम में जो है काफ़ी जो है यूज़ भी हो रहा है। फिर हम बेस्ड ऑन द डिस्काउंट, आप जानते हैं आप शॉप्स पे जाते हैं, खासकर शोरूम्स पे, जहाँ पर लिखा होता है flat discount, flat discount sixty percent, fifty percent, या तो लिखा होता है सक्सेसिव डिस्काउंट, या तो लिखा होता है buy one get two free, इस टाइप के डिस्काउंट भी दिए जाते हैं, या तो लिखा होता है up to sixty percent, up to ninety percent off. तो इनके बेसिस भी हम क्वेश्चन करेंगे। तो फिलहाल हम एक बेसिक क्वेश्चन से स्टार्ट करने वाले हैं, ताकि जो है हर वो स्टूडेंट जो है जो अभी बिल्कुल स्टार्टिंग से जिसने अभी भी नहीं पढ़ा है, उनके लिए भी जो है ये जो है वो ये सेशन यूज़फुल होने वाला है। और हम बहुत से अच्छे क्वेश्चन भी करेंगे, आपको नोट्स भी मिलेंगे, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस फ्री कर सकते हैं आप। ये हमारी वेबसाइट है W W W dot homeacademy dot in, इस पर आप जाएंगे, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। बाकी सोशल मीडिया, फेसबुक, इंस्टाग्राम से, टेलीग्राम से, व्हाट्सएप ग्रुप से ज़रूर जुड़िए। चलिए क्वेश्चन हमारे पास जो है वो पहला आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। बोला गया है इफ द कॉस्ट प्राइस, मतलब सीपी जो है वो कितना दिया गया है, वन थाउजेंड दिया गया है। प्रॉफिट हमारे पास दिया गया है टेन परसेंट का प्रॉफिट दिया गया है। और हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है सेलिंग प्राइस। हमें क्या निकालना है, सेलिंग प्राइस। अभी हमने पढ़ा कि प्रॉफिट कब होता है, हमने क्या पढ़ा, जब प्रॉफिट कब होता है, जब हमारा सेलिंग प्राइस जो है वो ग्रेटर होता है, मतलब हमने पढ़ा था माइनस सीपी। प्रॉफिट कब होगा, एसपी माइनस सीपी, मतलब हमारा सेलिंग प्राइस जो है बड़ा होगा। इससे तो आपको गैस हो जाएगा कि आपका आंसर जो एसपी होगा वो वन थाउजेंड से ज़्यादा होगा। लेकिन हमें पूरा जो है क्वेश्चन करना है, हमें निकालना क्या है, वो एसपी निकालना है। तो एसपी क्या होगा, प्रॉफिट प्लस सीपी। क्या होगा, प्रॉफिट प्लस सीपी। अब प्रॉफिट जो है वो आपके पास कितना दिया गया है, वो टेन परसेंट दिया गया है। तो टेन परसेंट किसका, टेन परसेंट ऑफ सीपी। तो हम यहाँ पर कर सकते हैं टेन परसेंट ऑफ सीपी निकालना है, तो sorry one thousand into ten upon hundred, ठीक है। ये दो ज़ीरो कैंसिल, ये दो ज़ीरो कैंसिल, तो कितना निकल गया, हंड्रेड। ये आपका क्या निकला है, ये आपका जो है वो प्रॉफिट निकला है। अब हम इस इक्वेशन में डाल देते हैं, तो एसपी निकालना है हमें, वो किसके बराबर होगा, हंड्रेड प्लस सीपी कितना दिया गया हमारे पास, क्वेश्चन में दिया गया है कितना, वन थाउजेंड। तो आपका आंसर कितना होगा, one one zero zero, eleven hundred होगा। होपफुली आप सभी जो है ये क्वेश्चन जो है कर पाए होंगे। बहुत ईजी क्वेश्चन था, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। चले आगे, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है। पिछले क्वेश्चन में हमने सेलिंग प्राइस निकाला यानी कि एसपी निकाला, आपके पास सीपी और प्रॉफिट दिया गया था। लेकिन अब हम एसपी जो है मैं आपको यहाँ पर दे रहा हूँ और अब हम सीपी निकालना सीखेंगे, कॉस्ट प्राइस जो है वो निकालना सीखेंगे। देखिए मैंने आपको कहा था कि प-, आपको जो है वो परसेंटेज से फ्रैक्शन आना चाहिए। अब देखिए कितना ज़्यादा इसका यूज़ हो रहा है। अब हम क्वेश्चन ऐसे भी कर सकते हैं जो पीछे हमने कैलकुलेशन की वैसे हम ना करें कि हमें पता है प्रॉफिट जो है टेन परसेंट है और टेन परसेंट की फ्रैक्शन जो होती है वो क्या होती है, वन अपॉन टेन। क्या होती है वो, वन अपॉन टेन होती है। तो ये हमारे पास सीपी है, ये हमारे पास एसपी है, ठीक है। यहाँ पर प्रॉफिट हो रहा है तो आप देखिए ये हमारे पास टेन होगा तो ये हम एलेवन लिख सकते हैं। यहाँ पर क्या है, प्रॉफिट, जब प्रॉफिट होगा तो दोनों को प्लस कीजिए, वन प्लस टेन क्या होता है वो एलेवन होगा, ठीक है। तो ये एलेवन आपका क्या होगा, वो एसपी होगा। तो सीपी कितना होगा आपका, वो टेन होगा। हम ऐसे भी जो है वो क्वेश्चन कर सकते हैं। अब देखिए आपको सेलिंग प्राइस की वैल्यू कितनी दी गई है, एलेवन हंड्रेड। तो आप इस एलेवन की जगह यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, एलेवन हंड्रेड।
ठीक है, तो हमें क्या निकालना है, सीपी जो है वो फाइंड आउट करना है। अब बोलिए ये 11 कैसे 1100 बना होगा, मल्टीप्लाई पे जब हमने 100 किया होगा तो ये बना होगा 1100। तो सिमिलरली यहाँ पर भी हम जो है वो 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, 1000। तो हमारा सीपी जो है वो कितना निकल जाएगा, 1000 निकल जाएगा। ऐसे भी हम कर सकते हैं जब आपको जो है वो परसेंटेज और फ्रैक्शंस पता होगी। फिलहाल मैं आपको जो है उसी मेथड से दिखाऊंगा जिस मेथड से अभी आप बोला गया है सेलिंग प्राइस जो है वो 1100 है। कब? जब प्रॉफिट जो है वो 10% हो रहा है। पहले कोई भी नंबर अपने में एक 100% होता है, उसमें हम प्रॉफिट जो है वो कितना कर रहे हैं, 10% का जो है प्रॉफिट ले रहे हैं। तो अब जो है मतलब ये 110 हो गया, कितना 110% हो गया, और इसकी वैल्यू किसके बराबर होगी, 1100 के बराबर होगी। गिवन है कि सेलिंग प्राइस जो है वो 1100 है, कब? जब प्रॉफिट 10% हुआ है। ठीक है, तो मतलब अगर हमें यहाँ से हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालनी होगी, किसकी निकालनी होगी वैल्यू, हंड्रेड परसेंट की, तो हम कैसे निकालेंगे, 1100 डिवाइडेड बाई 110 इंटू 100। तो हमारा 100% किसके बराबर निकल गया, दो से ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा, 11 से वन ज़ार एलेवन, तो ये कितना हो जाएगा 1000। तो ये आपका निकल गया क्या, सीपी। तो सीपी जो था वो 100% था, 1000 निकल गया आपका आंसर। होपफुली समझ गए होंगे आप। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पे आ चुका है। एक बार आप सभी जो है क्वेश्चन को पढ़िए, पढ़ने के बाद क्वेश्चन को आपने समझना है और आपने ये देखना है कि मैं इस क्वेश्चन में क्या कर सकता हूँ, मैं, मैं कौन सा मेथड अप्लाई कर सकता हूँ। ठीक है, तो आपने यहाँ पर ज़रा सा सोचना, कंप्रीहेंड करना है बेसिकली क्वेश्चंस को। मेरे, मैं भी आपके साथ साथ करता हूँ। A sold an article in rupees seven two nine zero, मतलब सोल्ड है तो सोल्ड का मतलब ये इसका क्या होगा, सेलिंग प्राइस होगा। तो सेलिंग प्राइस कितना दिया गया है, 7290। एक पर्सन है ए जिसने एक आर्टिकल को बेचा सात हज़ार दो सौ नब्बे रुपये में, सात हज़ार है दो सौ नब्बे रुपये में, और उस पर उसको प्रॉफिट हुआ बारह पॉइंट पाँच परसेंट का। कितना प्रॉफिट हुआ, तो मैं यहीं पर लिख देता हूँ प्रॉफिट जो उसको हुआ वो कितना हुआ, बारह पॉइंट पाँच परसेंट का। मैंने आपको पीछे टेबल दिखाया था फ्रैक्शन परसेंटेज का, जहां पर हमने पढ़ा कि 12.5% जो होता है वो एक बाई आठ के बराबर होगा। इसके बराबर होगा एट बाई एक बाई आठ। तो सीपी और यहाँ पर हमारा एसपी रहेगा, तो वन बाई एट और हमारा क्या हो रहा है, प्रॉफिट के लॉस। जब भी प्रॉफिट होगा तो दोनों को आप प्लस करेंगे, तो मतलब इसका जो आपका सीपी होगा उसकी वैल्यू 8 होगी बेस वाली, ठीक है, और जो एसपी होगा एट प्लस वन कितना होगा, 9। तो ये होगा इन केस ऑफ प्रॉफिट। अगर लॉस होता तो आपको माइनस करना होता, ठीक है, ये समझ गए। तो यहाँ पर हमें प्लस वन करना पड़ा, ठीक है।
अब ये तो हमारा एसपी था। अब कहा है क्वेश्चन में what price he must sell, उसे सेल ही करना है, तो मतलब सेल ही करना है, किस प्राइस पे वो सेल करेगा। The article to earn a profit of ten percent, कि उसे प्रॉफिट जो है वो टेन परसेंट होना चाहिए। देखिए ऊपर उसने सात हज़ार दो सौ नब्बे पे सेल किया तो उसे प्रॉफिट बारह पॉइंट पाँच परसेंट हुआ, लेकिन अब उसका प्रॉफिट हम घटा रहे कि दस परसेंट ही प्रॉफिट होगा। तो एक तो पता है कि आपको आंसर जो है सेवन टू नाइन ज़ीरो से कम ही होगा, तो यहाँ पर जितने भी ऐसे ऑप्शन है सेवन टू नाइन ज़ीरो से आप उसे एलिमिनेट करेंगे, जैसे कि सेवन एट टू वन है, तो जब कभी आपको गेस करना होगा, ठीक है, बाकी सारे जो है वो उससे ज़्यादा ही हैं। अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि एसपी जो था वो कितना था, सेवन टू नाइन ज़ीरो, तो इस नाइन की वैल्यू कितनी थी, सेवन टू नाइन ज़ीरो थी। कितनी थी, सेवन टू नाइन ज़ीरो। अगर हमने, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ये नाइन जो यूनिट था इसकी वैल्यू कितनी थी, सेवन टू नाइन ज़ीरो, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर वन यूनिट की वैल्यू निकालूँ तो वन यूनिट किसके बराबर होगा, seven two nine zero divided by nine, तो नाइन वन ज़ार नाइन, नाइन एट ज़ार सेवेंटी टू, तो एट हंड्रेड टेन होगा ये। मतलब एक यूनिट जो है वो कितना हो रहा है, आठ सौ दस हो रहा है। तो बताइए आठ यूनिट कितना होगा, तो आठ unit eight multiply by eight one zero होगा। एट को एट से मल्टीप्लाई करेंगे, एट जीरो ज़ार जीरो, एट वन ज़ार एट और एट एट ज़ार सिक्सटी फोर, तो सिक्स फोर एट जीरो होगा, ठीक है। ये आपका क्या निकल गया, कॉस्ट प्राइस निकला, कॉस्ट प्राइस निकला। लेकिन अब कहा गया है हमें कि प्रॉफिट जो है वो कितना है, टेन परसेंट। कितना, टेन परसेंट जो है प्रॉफिट है। तो अगर हम सीपी का टेन परसेंट निकाले, ये हमारा सीपी जो है वो कितना है, सिक्स फोर एट ज़ीरो है, इसका टेन परसेंट निकालेंगे तो टेन अपान हंड्रेड करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये ज़ीरो, ये ज़ीरो, ये ज़ीरो, ये ज़ीरो कैंसिल, तो कितना हो जाएगा, सिक्स फोर एट होगा। तो इसमें सिक्स फोर एट को अप्लाई करेंगे तो आपका जो भी आंसर आएगा वो आपका आंसर देख लीजिए, आठ चार बारह, छः चार दस, एक ग्यारह और एक सात, तो seven one two eight answer हो। आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होने वाला। एक बार समझिए, वीडियो को पास कीजिए अगर समझ नहीं आई, ठीक है। और क्वेश्चंस को जो है बेसिकली आप नोट कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बाद में जो है आप इसे जो है अपनी नोटबुक पे जो है नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। नहीं तो हम भी जो है वो पीडीएफ अपलोड कर देंगे।
चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हम करने वाले हैं, सारे जो एग्जामिनेशन आए हैं वो करेंगे, आपके JKSSB के स्टैंडर्ड के ही करेंगे। On selling a bicycle for rupees twelve hundred a seller loses. अभी मैंने आपको प्रॉफिट वाला क्वेश्चन करा रहा था, अब मैं आपको लॉस वाला करा रहा हूँ। For what price he will lose nineteen percent. बोला क्या गया है, देखिए हमें ये कहा गया है कि on selling a bicycle, SP हमारे पास दिया गया था बारह सौ, बट यहाँ पर जो है जब वो बारह सौ रुपये की साइकिल बेच रहा था तो उसे दस परसेंट का जो है वो लॉस हो रहा, क्या दस परसेंट का लॉस हो रहा था। बोला गया है कि अब एसपी क्या होगा, वो एसपी निकालिए, वो सेलिंग प्राइस निकालिए और उसका लॉस जो है वो बढ़ रहा है, उन्नीस परसेंट जो है उसका लॉस जो है वो हो रहा। पहले बारह सौ था, ठीक है, तो अब जो है वो लॉस उन्नीस परसेंट। अब देखिए कोई भी नंबर अपने में कितना होता है वो हंड्रेड परसेंट हो रहा है। अगर पहले उसका लॉस जो था वो दस परसेंट था, मैं माइनस लिख रहा हूँ, माइनस टेन परसेंट जो था वो क्या था, वो लॉस था, ठीक है, टेन परसेंट का जो है वो लॉस था, तो कितना हो गया ये नब्बे परसेंट बच गया। कितना, नब्बे परसेंट। तो नब्बे परसेंट जो था वो किस वैल्यू पे था, बारह सौ की, ठीक है, अब ये बारह सौ का जो है वो बेच रहा था। लेकिन अब जो लॉस हुआ है हंड्रेड का जो लॉस हुआ है वो कितना है, माइनस नाइनटीन परसेंट। माइनस क्यों लिखा मैंने, ये लॉस है, तो ये कितना बन गया, एटी वन परसेंट बन गया। तो हमें बेसिकली एटी वन परसेंट की ही वैल्यू निकालनी है। तो एटी वन परसेंट जो है वो किसके बराबर होगा, एटी वन परसेंट जो होगा वो किसके बराबर होगा, बारह सौ इंटू एटी वन कर देंगे, डिवाइडेड बाई वन यूनिट की वैल्यू कितनी थी, नाइन्टी, ठीक है, तो ये यहाँ से आया, ये ज़ीरो, ये ज़ीरो कैंसिल, नाइन वन ज़ार नाइन, नाइन नाइन ज़ार एटी वन, तो कितना हो जाएगा नाइन ज़ीरो ज़ार ज़ीरो नाइन टू ज़ार, ठीक है, यहाँ पर एट आ जाएगा, ये ज़ीरो ये, तो वन ज़ीरो एट ज़ीरो आपका आंसर होगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए होगा। होपफुली आप समझ गए होंगे। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फाइव है आपकी स्क्रीन पे आ चुका है और आप इसे एक बार पढ़िए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। A sold a watch to B, A ने घड़ी बेची बी को और ट्वेंटी परसेंट उसने गेन किया, मतलब प्रॉफिट है। बी ने वही घड़ी बेची सी को और लूज किया कितना, दस percent. If C bought it for rupees दो सौ सोलह then what price A purchase it. अब देखिए मैं इसको सीधा जो है ये फ्लो डायग्राम से ही कर लेता हूँ क्वेश्चन को, ठीक है, या तो दोनों मेथड बता देता हूँ। ए ने सोल्ड की वॉच, ठीक है, ये ए है, इसने वॉच को बेचा बीस परसेंट के प्रॉफिट पे, बीस परसेंट के प्रॉफिट पे मतलब गेन है, इसलिए मैंने प्लस लिख दिया। किसको बेचा? बी को बेचा, ठीक है। अब ए क्या था अपने में हंड्रेड परसेंट था, इसने इसको बेचा तो कितना हो गया? एक सौ बीस परसेंट हो गया। अब बी को जो है वो लॉस हुआ, क्या हुआ? लॉस मतलब माइनस कितने का? दस परसेंट, दस परसेंट का जो है लॉस हुआ। अब ये लॉस जो होगा वो एक सौ बीस पे ही होगा, तो एक सौ बीस का दस परसेंट निकालोगे तो कितना होगा? कोई बारह के आसपास होगा। तो इसने सी को बेचा तो ये कितना बच गया हमारा? ये बच गया हमारा एक सौ आठ परसेंट। अब बोल रहा है कि एक सौ आठ जो परसेंट था, मतलब सी ने वो खरीदी दो सौ सोलह रुपये की। कितने की? दो सौ सोलह की उसने खरीदी है सी ने। ये यहाँ पर गिवन है कि C bought it for rupees two hundred sixteen. हमें क्या निकालना है कि ए ने जो खरीदी थी वो कितने की खरीदी थी, मतलब उस हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालनी है। अगर एक सौ आठ परसेंट जो है वो दो सौ सोलह के बराबर है तो मतलब वन परसेंट जो होगा वो किसके बराबर होगा? दो के बराबर। सिंपली एक सौ एक आठ वन ज़ार ये two, one is equal to two. तो हमें इस हंड्रेड की वैल्यू निकालनी है, तो हंड्रेड जो होगा मल्टीप्लाई बाई टू करेंगे तो कितना हो जाएगा? टू हंड्रेड। कितना हो जाएगा? टू हंड्रेड। क्या कोई ऐसा आंसर है? तो हमारे पास ऑप्शन ए में ही ऐसा आंसर है, ठीक है। ये तो था एक तरीका। चलो मैं आपको एक और तरीका बता देता हूँ। देखिए हमें क्या निकालना है, प्राइस के वो जितने पे बिका था सबसे पहले वो प्राइस का हम पी लिख देंगे। ट्वेंटी परसेंट पे बिका था, ये प्रॉफिट है, तो हम इसे ट्वेंटी परसेंट की फ्रैक्शन क्या होती है? वन अपॉन फाइव। यहाँ पर क्या था? प्लस था, मतलब प्रॉफिट था, तो दोनों को क्या करेंगे? प्लस करेंगे, तो मल्टीप्लाई बाई छः अपान पाँच। अगर ये लॉस होता तो हम चार अपान पाँच लिखते, ठीक है। ये प्लस था तो हम इसे सिक्स अपान फाइव लिख रहे। अब यहाँ पर क्या है? लॉस है, वन अपान टेन है ना, लॉस है, तो हम इसे जो है वो क्या लिख देंगे? Ten minus one, nine upon ten लिख देंगे। तो इसी नाइन अपान टेन से आप मल्टीप्लाई कर लीजिए और उसका प्राइस अब कितना है? दो सौ सोलह। तो जो जो कट रहा है उसे काट लीजिए, प्राइस कितना हो जाएगा? दो सौ सोलह इंटू पाँच इंटू दस अपान छः इंटू नौ, ठीक है। अब देखिए क्या क्या कैंसिल हो रहा है, जो जो होगा उसे आप कैंसिल कीजिए। नाइन के टेबल में जो है टू हंड्रेड सिक्सटीन आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है जो भी आप कैंसिल करोगे कैलकुलेशन कीजिए, चलिए कर ही लेते हैं। थ्री थ्री ज़ार नाइन, थ्री सेवन ज़ार ट्वेंटी वन और ये टू होगा, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री टू ज़ार सिक्स, सिक्स होगा, वन दिए दिया इधर, ठीक है। तो चौबीस इंटू सिक्स वन ज़ार सिक्स, सिक्स फोर ज़ार, तो फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी और ट्वेंटी इंटू टेन कितना हो जाएगा, four into five into ten जो होगा ये कितना हो जाएगा दो सौ। तो ऐसे भी आप कर सकते हैं, ऐसे शॉर्टकट भी कर सकते हैं आप, ठीक है। मैंने आपको दो मेथड बता दिए, होपफुली आप अंडरस्टैंड कर पाए होंगे। चलिए ऐसा ही मैं क्वेश्चन आपको एक और दे रहा हूँ ताकि आपकी जो है प्रैक्टिस हो पाए। अब यहाँ पर जो है ए है, ए ने एक आर्टिकल को बेचा, किसको, बी को, एट 12.5% प्रॉफिट, 12.5% जो है ये प्लस में लिख रहा हूँ कि प्रॉफिट है। अब बी ने उसी आर्टिकल को जो है वो 20% लॉस पे जो है वो बेचा, माइनस कर रहा हूँ मैं, 20% लॉस पे बेचा किसे, सी को, सी को। तो सी ने उसी आर्टिकल को किसको बेचा, डी को बेचा, और इसने भी लॉस पे 16.66 परसेंटेज पे जो है वो बेचा। If D bought it for rupees two seven, ने इसे सताईस सौ रुपये का खरीदा है। Find the cost of article A, तो बताइए जो ए की जो है वो आर्टिकल की कॉस्ट थी वो कितनी होगी। सबसे पहले हम फ्रैक्शन कर लेते हैं। 12.5 की कितनी होती है, 1.8, 20% की फ्रैक्शन कितनी होगी, 1.5, 16.66 की जो होगी वो 1.6 होगी। ये प्लस में है, ये माइनस है, ये माइनस। तो हम यही वाले मेथड से कर लेते हैं, पी वाले से। P into nine upon eight, nine upon eight क्यों आया, एट प्लस वन नाइन, क्योंकि यहाँ पर प्लस करना है, प्रॉफिट है, ठीक है। फिर हम आगे कर लेते हैं, five minus one four, four upon five, four upon five क्यों आया यहाँ पर, सिक्स अपान फाइव क्यों नहीं आया, क्योंकि यह माइनस था, लॉस था, यहाँ पर लॉस था। फिर अगला भी नेगेटिव में है तो वन अपान सिक्स वाला, तो इसे भी हम फाइव अपान सिक्स लिख सकते हैं। इन सारों की कीमत कितनी अब लास्ट में बची, सताईस सौ, जो कि डी के पास है। अब देखिए कुछ कैंसिल होता है, यहीं पर कैंसिल कर लीजिए तो कैलकुलेशन ईजी हो जाएगी। फाइव फाइव कैंसिल हो सकता है, फोर वन सर फोर हो सकता है, फोर टू सर एट हो सकता है, ठीक है। अब यहाँ पर थ्री टू ज़ार हो सकता है और ये थ्री थ्री ज़ार हो सकता है। तो पी इज इक्वल टू सताईस सौ इंटू चार अपान थ्री, थ्री वन ज़ार थ्री नाइन ज़ार ट्वेंटी सेवन, तो ये नाइन हंड्रेड हो जाएगा। फोर इंटू नाइन हंड्रेड कितना हो जाएगा, thirty six, thirty six hundred answer है हमारे पास, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो थर्टी सिक्स हंड्रेड ही है। तो होपफुली आपने जो है इसे जो है वो नोट डाउन कर लिया होगा, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं वीडियो।
चलिए अगला क्वेश्चन हमारे पास जो है वो है A buys an article for rupees forty seven hundred. A ने एक आर्टिकल को खरीदा, कितने में खरीदा? फोर्टी सेवन हंड्रेड में जो है ए ने एक आर्टिकल को खरीदा and spends rupees three hundred on its repair. चले आप एक बाईसाइकिल जो है पुरानी खरीदते हैं फोर्टी सेवन हंड्रेड की, मान लीजिए कितने की आपने, आपका सी पी आपने उसे खरीदा है, कॉस्ट प्राइस होगा आपका कितना, फोर्टी सेवन हंड्रेड की आपने एक पुरानी बाईसाइकिल खरीदी, लेकिन आपको उसमें जो है कोई फॉल्ट जो है वो दिखा, वो फॉल्ट आपने रिपेयरिंग कराया, ठीक है, और उस पर आपको तीन सौ रुपीज़ जो है वो लगे। कितने लगे रिपेयरिंग के जो है वो कितने लगे, थ्री हंड्रेड। अब बताइए इसकी आपकी एक्चुअल कास्ट जो आपकी एक्चुअल सीपी आया वो कितना होगा? आपका एक्चुअल जो कास्ट होगा, एक्चुअल कॉस्ट वो किसके बराबर होगी, पाँच हज़ार के बराबर होगी, ठीक है। इन दोनों को हमें प्लस करना पड़ेगा क्योंकि आपने जो साइकिल पुरानी खरीदी फोर्टी सेवन हंड्रेड की, उस पर आपने जो है वो तीन सौ रुपये रिपेयरिंग के भी लगाए तो फाइव थाउजेंड उसकी एक्चुअल कॉस्ट होगी। तो ये आपका जो है सीपी आ गया। अगर अब आप बेच रहे हो उसी साइकिल को रिपेयरिंग करवाकर, चलिए स्कूटर था यहाँ पर, मैंने साइकिल बोल दिया, आगे हमने पढ़ा नहीं, कितने में, फिफ्टी हंड्रेड, फिफ्टी हंड्रेड के लिए। तो एसपी जो होगा आपका वो कितना होगा, फिफ्टी एट हंड्रेड होगा। आपका कुल कॉस्ट पाँच हज़ार आया, आपने इसको बेचा रिपेयरिंग करके फिफ्टी एट हंड्रेड का, तो आपका गेन परसेंटेज निकालना है। खाली आपका प्रॉफिट नहीं निकालना है, आपका गेन नहीं निकालना है, बल्कि गेन परसेंटेज निकालना है। क्या निकालना है, गेन परसेंटेज निकालना है। तो प्रॉफिट आपका कितना होगा, प्रॉफिट जो होगा वो आपका एट हंड्रेड होगा। हम सिंपली एफ पी माइनस जो है वो सी पी कर सकते हैं और प्रॉफिट परसेंटेज निकालनी है। अब यहाँ पर फार्मूला आ गया कि प्रॉफिट परसेंटेज क्या होता है। तो प्रॉफिट परसेंटेज, प्रॉफिट जो होता है वो कितना होता है, एस पी माइनस सी पी, ठीक है। प्रॉफिट परसेंटेज क्या होता है, ये जो प्रॉफिट होता है इसे हम डिवाइड करते हैं सी पी से इंटू जो होता है वो हंड्रेड परसेंट करते हैं, तो ये प्रॉफिट परसेंटेज। यहीं पर अगर हमें लॉस परसेंटेज निकालना होगा तो हमें लॉस डिवाइडेड बाई सी पी करेंगे और इंटू हंड्रेड करेंगे, तो ये लॉस परसेंटेज कितना होगा, लॉस परसेंटेज। चलिए जगह नहीं बची, मैं आगे कर लेता हूँ इसको, ठीक है। तो हमें हमें सीपी का पता चल गया पाँच हज़ार, हमें एसपी का पता चल गया फिफ्टी एट हंड्रेड, हमें पी का पता चल गया एट हंड्रेड। अब हमें प्रॉफिट परसेंटेज है उसका भी पता चल गया एट हंड्रेड डिवाइडेड बाई क्या करेंगे, सीपी करेंगे, पाँच हज़ार इंटू हंड्रेड। बस माइनर सी कैलकुलेशन है, ये ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल, ये फाइव फाइव कैंसिल, ठीक है। तो ये कितना आ गया, ठीक है, एटी अपॉन फाइव आ गया। तो एटी अपॉन फाइव जो होता है वो कितना होगा, सिक्सटीन, तो सिक्सटीन परसेंट आपका आंसर होगा। कितना होगा आपका आंसर, सोलह परसेंट।
क्वेश्चन नंबर टेन है, चलिए आगे बाद में कर लेते हैं ये क्वेश्चन, फिलहाल हम इस वीडियो को यहीं पर स्किप करते हैं। आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं अगर आपको यूज़फुल लगता है। Thanks for watching, wish you good luck.